नवस्कार मैं नेहा साहिन ब्यारी नीज में आपका स्वागत है खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिपीएसी टी आरी थिरी सिप्षक बहाली में एक खाली पदों की होगी गिंती पेरिस पैरालंपिक में दिखेगा जमुई के सैलेस कुमार का जलवा ब्यार को बिजली बेचेगा नैपाल ग्रामीरों का डाइट शार्ट तयार करेगा क्रिसी विस्विद्याले जारा जेटली बनी विराट कोहली की फैन अब चली बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की और विस्तार से बिपेसी टी आरे 3 सिक्षक बहाली में एक खाली पदों की होगी गिंती ब्यार लोग सिवायों कि तीसरी चरण की सिक्षक बहाली में एक मैतपूर अपडेट सामने आया है शिक्षा ब्यभाग ने पहली और दूसरी चरण की सिक्षक न्यूकतियों के बाद कख्षा नौ से दस और ग्यारहवी बारहवी बें सिक्षकों के रिक तरह गय पदों की जानकारी मांगी है अब इन रिक पदों को तीसरी चरण में जोड़ा जाएगा शुक्षा बिभाग ने समी जिला शुक्षा परादिकारी को नर्देशित किया है कि बैकलॉग पदों की गर्णा करते हुए कोटिवार रिक पदों की जानकारी तीन दिनों के अंदर भेजे इस पर करिया गदर जिलो को बैकलॉग की गंडा करने के बाद कोटिवार पद जिलाधिकारी के माध्यम से विभाग को भेजना होगा इसके साथ ही विभाग ने जिलो को एक फॉर्मिट भी भेजा है जिसमें पूरी रिपोर्ट तयार करके सौपनी होगी आज भी OPD बंद नहीं होंगे ओपरिशन कोलकता जुनियर डॉक्टर हत्यकार्ट की बिरोध में एक साथ राजधानी की चारों बड़े अस्पतालों की OPD सेवा कई दिनों से बंद है अस्पताल परिशर के साथ साथ आज पास की सडकों और बाजारों में सन्नाट अपसरा हुआ है एनम्सीच की अधिक्षक डॉक्टर बिनोत कुमार सिंग ने बताय कि कोलकता की शर्मा के घटना से हम सब दुखी है लेकिन रोग्यों का उपचार हो इसलिए रेजिडेंट ड खुलवाने का परियास किया जा रहा है बदादे आज भी ओपीडी सिवाय बंद है आईजी आईएमस आर्टी के अध्यक्ष डॉक्टर रज़त कुमार ने कहा कि जब तक परश्रासन लिखित में सेंटरल प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने का स्वासन नहीं देते तब त खेलों में भाग लेंगे श्रैलिस कुमार को भारत की ओर से पेरीज पैरालंपिक के लिए चुना गया है वहीं श्रैलिस ने सभी का आभार व्यक्त किया उन्होंने कहा कि बिहार सरकार और राज्यक्ष खेल प्राधिकरण की ओर से उन्हीं हमेशा पूरा सयोग और पुरत् कोसिस करेंगे तो एक बर फिर जमुई के श्रैलिस कुमार ने साबित किया है कि समर्पड और मेहनत के बल पर कोई भी सपना सकार किया जा सकता है कहीं लाल निसान से उपर तो कहीं लाल निसान से नीचे रहा नदियों का जलस्तर केंदरी जलायोग द्वारा जारी ताजा रिपोर्ट के अनुसार पटना के दिघा घाट पर गंगा नदी का जलस्तर लाल निशान से नीचे है जबकि गादे गाट और हाती दह में ये लाल निसान से उपर बैर रही है मुंगीर में गंगा नदी खत्रे के निसान से नीचे है लेकिन भागलपूर के कहलगाव में गंगा का जलस्तर खत्रे के निसान से 83 सेंटीमेटर उपर है मनेर की बात करें तो मनेर में सोन नदी का जलस्तर लाल निसान से 99 सेंटीमेटर नीचे है दुमर्या घाट में गंड़क नदी खत्रे की निसान से नीचे है खगड़िया में बोढ़ी गंड़क नदी अपने लाल निसान से 73 सिंटीमेटर उपर बह रही है तो इस ताजा रिपोर्ट के अधार पर विभिन छेत्र में नद्यो की जलस्तर में भिन्नता देखी जा रही है जहां कुछ जगों पर जलस्तर खत्रे की निसान से उपर है वही कई जगों पर खत्रे से नीचे है बिहार को बिजली बेचेगा नेपाल भारत ने नेपाल को 251 मेगावाड अतरिक्त बिजली निर्यात करने की आनुमति दे दी है ये पहली बार है जब नेपाल बिहार को मध्यमवधी के बिक्री समझोती के तहट बिजली आपूर्थी करेगा भारती दुत्तावास ने जानकरी दी है कि भारत के सिमापार वैपार के लिए नामित प्राधिकरण ने नैपाल में 12 जल बिद्दुत परियुचनाओं से 251 मेगावाट अतरिक्त बिजली निर्यात को मजूरी दी है इसके साथ ही नेपाल अब 28 परियुचनाओं से 941 मेगावाट जल बिद्दुत का निर्यात करेगा बतादे से पहले नेपाल 16 परियुचनाओं से 690 मेगावाट बिजली का निर्यात कर रहा था इस समझोते से दोनों देश्रू के बीच उर्जा सहयोग को और मजबुती मिलेगी और छेतरीय उर्जा सुरक्षा में योगदान होगा संजीव मुख्या के बैंक के खाते को एडी ने किया फ्रेज निट पेपर लिक मामले में नया मोड सामने आया है से बियाई के बाद अब एडी ने भी जाच के जिम्मदारी संभाल ली है एडी ने पेपर लिक के मास्टर माइंड माने जा रहे है संजीव मुख्या के बैंक खाते पर रोक लगा दी है जानकारी के मुताबिक संजीव मुक्या वर्तमान में फरार है ये कारवाई PMLA यानि प्रिवेशन आफ मनी लॉंडिंग एक्ट के तहत की गई है ED के जाच में सामने आया है कि संजीव के बैंक खाते में 5.27 लाग रुपई की राश्ट्री मौजुद है अब ये पदा लगा जा रहा है कि ये रकम कहां से आई और कब-कब पैसों की निकासी के गई है बदादे संजीव मुक्या नलांदा जिले की निवासी है शिक्षकों और करमचारियों का वेतन रुका बिहार सरकार ने विस्तो विद्यालियों को मिलने वाले ग्रांट पर रुक लगा दी है जिसके बाद विस्तो विद्यालियों के सिक्षक और करमचारियों का वितर भुकतान रुग गया है जुलाई महीने का वितन अब तक नहीं मिला है सिक्षा सचीव बैद्धनात यादों ने डॉक्टर एस सिधार्थ की आदेश पर ये ने लिया है सिक्षा बैभाग ने विस्तो विद्याले के कुलपतियों को सुचित किया है कि वे पी रोल मेनेज्मेंट पोटल पर सिक्षक, सिक्षकीतर, कर्मियों, पेंसन और अतिती सिक्षकों से संबंधित डाटा अपलोड करें बता दे अब तक केवल 135 डाटा ही अपलोड किया गया है जिसे रिखते वी सिक्षा बिभाग ने आश्वन तोस जताया है अब तक डाटा अपलोड करने में देरी के कारण सरकार ने जुलाई की ग्रांट पर रोक लगा दी है बिहार के 26 जिलों में बारिश का अलट बिहार के 26 जिलों में बारिश का अलट जारी किया है वही कई जिलों में छिटपुट बारिश होने की संफावना है मौसम बिभाग के अनुसार दक्षिड बंगलादेश और उसके आसपास के अलाकों में निम्न दबाव के छेत्र बना हुआ है जिसके कारण चक्रवर्ती परी संचरन का छेत्र बना है लड़कियों के साइकल उप्योग में ब्रिध है हाली में IIT दिली और मुंबाई के नर्सी मोंजी एस्टिटीट ऑफ मैनेजमेंट एस्टडिज की संजुक्त शूद में ये जानकारी सामने आई है कि बहार के ग्रामेड शित्रों में साइकल से स्कूल जाने वाली लड़कियों की संख्या में ब्रिध होई है अदिती सेट जो नर्सी मोंजी एस्टिटीट ऑफ मैनेजमेंट एस्टडिज की शूद करता है नोंने इसे एक मौन करांती का नाम दिया है जो देश के एक बड़े सिमे साइकल चलानी के अस्तर में अभुत पुर्व वृधी को दर्शाता है शूद के दौरान प्राप्त आकडों से ये भी अस्पश्ट हुआ है कि साइकल वत्रण योजनाय ने इस ब्रिधी को प्रुत्साहित किया है इन योजनाओं की लागो होने से सबसे बड़े लभारती ग्रामी लड़कीया साबित हुए है जो अब साइकल का स्थमाल कर स्कूल जाने लगी है ग्रामिडों का डाइट चार्ट तयार करेगा क्रेसिव सुविध्याले वियार क्रेसिव सुविध्याले ने एक विसेश कुपोसड उनमोलन कारिक्रम की शुरुबात की है जिसके तहत राज्जु के 28 गाउ में लोगों का सर्वे क्या गया है इन गाउ में कुपोसड बच्चो और व्रसको को स्चिनित करुण की कुपोसड को दूर करने के लिए ठोस कदम उठाये जाएंगे कुलपती डॉक्टर डी आर्ट सिंग ने इस पहल के बारे में जानकारी दी है दरशल लोगों के पास समय नहीं रहने के कारण सही समय पर भोजन नहीं कर पाते हैं जिसकी वज़ा से कुपोसड का सिकार हो जाते हैं वैसे में विस्सुबिद्याले रेडिमेड मोटे आनाच का बना भोजन तयार करने की विवस्था कर रहा है खेल दिवस पर सम्मान समयरों का होगा आयूजन खेल दिवस के खास मौके पर बहार में एक खास आयूजन होने जा रहा है इस बार बहार में दो परमुख हस्तानों पर खेल सम्मान समयरों का आयूजन क्या जाएगा 29 अगस्त को राजगीर में स्तित नौनिर्बित खेल आकादमी में और 5 सितंबर को पटना की ग्यान भवन में ये समारों आयू जित किये जाएंगे राजगीर के समारों में इंटरनेशनल मैडलिष्ट और बिभिन पार्टिसिपेंट्स को सम्मानित किया जाएगा वईपट्टा में ज्यान भवन में अन्ने खेलाडियों को उनकी उतकरिष्ट परदर्शन के लिए सम्मानित किया जाएगा इस खास औसर पर पिरिस ओलंपिक के मेडलिष्ट स्रीजेस भी बिहार आएंगे बिहार राजी खेल प्राधिकरण की महानिदेश्चक रविंदरन शंकरन ने ये जानकारी दी है रोणी आचारे का पीम मोधी पर हमला लालू यादो की बेटी रोणी आचारे ने पीम नरेंदर मोधी पर गंभेर आरोप लगाए है रोणी आचारे ने पीम मोधी पर हमला बोलते हुए कहा कि पीम अपने देश की अंदरोनी मामलों को सही से नहीं संभाल पा रहे हैं और यूक्रेन रूस युद को रोकने का जूठा परचार कर रहे हैं उन्होंने बिसेस रुप से जमु काश्मीर में हाली की आतंकवादी घटनाओं की बढ़ती संख्या की ओर इशारा करते हुए चिंता जताया कहा कि जमु काश्मीर में आतंकवाद अपने चरम पर है और हाल के दिनों में आतंकी हमलों में अपरत्यासित बरिधी हुई है उन्होंने केंदर सरकार और प्रधार मंतरी द्वारा आतंकवाद पर काबू पाने की दाओ की हकीकत को पूरी दुनिया के सामने उजागर करने का आरोप लगाया गुपाल मंडल के खिलाफ धमकी का केस दर्ज चाच जारी जेडियो बिधायक गुपाल मंडल पर उनके ही पार्टी के नेता और होटल संचालक नरेश मंडल ने गाली गलौज करने और हत्या की धमकी देने का आरोप लगाया था जेडियो नेता की शुकायत पर परबत्ता थाने की पोलिस ने केस दर्ज कर लिया है और मामले की जाच शुरू कर दी गई है इस मामले पर हडियो ने बताया की केस दर्ज कर लिया गया है और मामले की गहन जाच के बाद आगे एक्सोन लिया जाएगा अब सभी की नजर पोलिस की जाच रिपोर्ट पर है ऐसे ने वाना जा रहा है कि जेडियों के विदायक गुपाल मंडल की मुस्किले बढ़ने वाली है परशांत किसोर का तेजस्वी यादों पर हमला परशांत किसोर ने तेजस्वी यादों पर हमला बोला कि तेजस्वी यादों का ये बयान दर्साता है कि वे अपने ही पार्टी के निताओं और कारिकरताओं की इमानदारी पर सवाल उठा रहे हैं परश्चरांद किसोर के अनुसार तेजस्वी यादों ने इस बयान के जरीए ये संकित दिया है कि उनके पार्टी के सदस से पैसा लेकर जन सुराज में जा रहे हैं जो कि उनकी राजनितिक नादानी को उजागर करता है इसके साथ ही परश्चरांत किसुर ने ये भी कहा कि राजनिती में ऐसे बयान अक्सर बिरोधियों को कमजोर दिखाने के लिए दिये जाते हैं जारा जिटली बनी बिराट कोहली की फैन न्यूजिलेंड की युवा महिला कर्केट जारा जिटली भरती किरकट के स्टार बिराट कोहली की बड़ी फैन बन गई है हाली में एक पॉडकास्ट में श्रामिल हुई जारा ने विराट कोली के प्रती अपने आभार और सम्मान को साजा किया 22 वर्सिये जारा ने कहा कि वे कोली के खलाफ गिंद बाजी करना चाहती है और उनके साथ एक तस्वीर खिचवाना उनका सपना है जिसे वे अपने इस्ट्राग्राम पर साजा करना चाहती है बता दे कि वेलंग्टन व्लेज के लिए एक हेलते हुई जारा ने महिला सुपर स्माइस के पिछले सीजन में अपने टीम की जीत में महत पोड भूमे का निभाई थे बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप लोगों में से बहुत लोगों ने हमारे कमेंट बॉक्स सेक्षन में लिकर दिया है आज की सवाल की और आज का सवाल है आपका पसंदीदा खेल क्या है आप अपना जवाब हमें हमारी कामेंट सेक्षन में लिखकर जरूर बताएं आज के लिए बस इतना ही बिहार के तबाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी निज और साथ ही अगर आप यूटूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब क करें और अगर आप फेस्बुक पेच पर दिख रहे हैं तो लाइक और फालो को जरूर करें धन्यवाद